खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
Mumbai जब बारिश में डूबती है तो बीएमसी कहती है कि बारिश पर उसका कंट्रोल नहीं, लेकिन अगर किसी रिहायशी इलाके के खुले नाले में एक बच्चा गिरकर बह जाता है तो क्या उस पर भी बीएमसी का कोई कंट्रोल नहीं? मैनहोल और नालों को ढकना किसकी जिम्मेदारी है? और अगर ऐसा ना करने की वजह से किसी की जान पर बन आए तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? इन सवालों का बीएमसी के पास सिर्फ एक ही जवाब है, जांच कराएंगे। बीएमसी की यह जानलेवा लापरवाही एक 1.5 साल के बच्चे पर भारी पड़ गई। पूरी खबर दिखाने से पहले आप 5 हेडलाइंस देखिए। Mumbai के goregaon में बीएमसी की जानलेवा लापरवाही, खुले नाले में गिरा 1.5 साल का बच्चा divansh. CCTV Footage से दिव्यांश के गिरने का पता चला, 24 घंटे बाद भी नहीं मिला कोई सुराग। दिव्यांश के पिता का आरोप है प्रशासन बच्चे की तलाश को लेकर गंभीर नहीं, परिवार के लोग ही ढूंढने में लगे हुए हैं। स्थानीय शिवसेना विधायक का शर्मनाक बयान, बच्चे के नाले में गिरने को छोटी घटना बताया। हादसे पर Mumbai के मेयर की बोलती बंद है, कहा घटना की जांच कराएंगे।
यह है देश की स्मार्ट सिटी की तस्वीर। यह है Mumbai को शंघाई बनाने वाले सपने का कड़वा सच और यह है देश की सबसे अमीर महानगर पालिका का हाल। Mumbai में बारिश होती है तो सड़कें गायब हो जाती हैं, क्योंकि पानी निकलने की सही व्यवस्था नहीं है। बारिश खत्म होती है तो ऐसे नाले और मेनहोल खुले छोड़ दिए जाते हैं, जिनमें पानी के साथ साथ इंसान भी बह जाते हैं। यही हुआ Mumbai के goregaon के अंबेडकर चौक में। रिहायशी इलाके का यह छोटा सा नाला कल रात भी ऐसा ही खुला हुआ था, पर 1.5 साल के दिव्यांश को यह कहां पता था। उसने तो अभी कुछ समय पहले ही चलना सीखा था। कल रात यूं ही चलते हुए वो अपने घर से बाहर आया, कुछ कदम आगे बढ़ा, फिर घर की तरफ लौटने लगा। रात के अंधेरे में दिव्यांश ने देखा नहीं और चलते चलते सीधे नाले में गिर गया।
उस वक्त रात के 9:45 बजे थे। तब से अब तक पूरी रात और पूरा दिन बीत चुका है। दिव्यांश उस नाले से होते हुए कहां चला गया किसी को नहीं पता।
उसकी दादी उसको खाना खिला रही थी और उतने में वो खाना खा के तुरंत बाहर निकला। उसी घर में चिल्लाई कि अरे बच्चा बाहर जा रहा है, देखो इसको। बट आवाज़ दे रही है, बोले हाँ हाँ करके निकलते वक्त, अब निकलने में वही 1 मिनट की देरी हुई रहेगी। जब तक बच्चा आया है गिर गया, उसके 25-30 सेकंड बाद भी उसकी मम्मी यहाँ पे आई है और उसके रिटर्न हो गया, नहीं दिखाया तो फिर पूरे गली में हम लोग इधर उधर रूम में ढूंढे, नहीं पता चला है।
किसी को पता भी नहीं चलता कि दिव्यांश नाले में गिर गया है अगर ये CCTV Footage सामने नहीं आता। घटना की खबर मिलते ही स्थानीय लोगों के साथ पुलिस प्रशासन तक सब दिव्यांश की खोज में जुट गए। रात में ही बुलडोजर बुलाया गया, नाले के आगे के हिस्से को तोड़ा गया। लोगों ने अंदर घुसकर भी बच्चे की तलाश की, लेकिन कोई सुराग नहीं मिला।
ये देखिए, कई बार लोगों का कहना है कि इसकी शिकायत की गई, लेकिन इस नाले को कभी ढका नहीं गया। सड़क के किनारे किनारे ये नाला गया हुआ है और जगह जगह पर इसी प्रकार से तोड़कर बच्चे को तलाश किया जा रहा है। देखिए, नाला बहुत गहरा नहीं है, नाला मुश्किल से 1.5 फीट है, लेकिन जब ये बारिश कल रात को बहुत हो रही थी और पानी की प्रवाह बहुत ज़्यादा थी, तब हो सकता है कि उस पानी में हल्का वजन का बच्चा हो, वह बह गया हो। कि आपको आगे लेकर चल रहा हूँ, अब ये आगे जाने के बाद ये goregaon का फ्लाईओवर आ जाता है, मुख्य काफ़ी बड़ी सड़क आ जाती है और करीब 1.5 किलोमीटर के बाद में एक बड़े नाले में जुड़ जाता है।
सवाल यह है कि क्या दिव्यांश बहते हुए उस बड़े नाले में जा गिरा, और अगर ऐसा हुआ तो उसके बाद 1.5 साल के इस नन्हे बच्चे का क्या हुआ होगा? इसी आशंका से पूरा परिवार घबराया हुआ है।
दे दो, आए मेरा मुनमुन को दे दो।
बाबू रतिया से जो होता नहीं कन मिलो।
मुनमुन दे दो, आए मुनमुन का दे दो मेरा।
अगर जो रेस्क्यू कर रहे हैं तो रेस्क्यू टीम है कहाँ? मुझे कहा गया कि खाड़ी में 40 आदमी है, 40 आदमी खाड़ी में मेरे दोस्तों ने जाके देखा एक आदमी नहीं है। तो ये सिर्फ मुझे दिलासा दिया जा रहा है कि मेरा मजाक उड़ाया जा रहा है, मुझे यही समझ में नहीं आ रहा। मैंने अपना बेटा खोया है और मुझसे मजाक किया जा रहा है इस वक्त। अजीब प्रशासन है ये।
परिवार गम में है और इलाके के लोगों में गुस्सा है। कई घंटों की तलाश के बाद भी दिव्यांश का पता नहीं चला तो स्थानीय लोग सड़क पर उतर आए, रास्ता जाम कर दिया। गुस्सा बीएमसी पर था। आखिरकार मेयर साहब अपने दफ्तर से निकले और सरकारी गाड़ी से यहां पहुंचे। लोगों के बीच से होते हुए वो उस नाले तक पहुंचे जहां बच्चा गिरा था और उसे कुछ ऐसे देखने लगे जैसे कभी उन्होंने खुला हुआ नाला या मेनहोल देखा ही ना हो।
उनसे पूछा गया कि बीएमसी की जिम्मेदारी है ऐसे नालों और मेनहोल को ढकना, तो फिर ये खुला कैसे रह गया? मेयर साहब ने कहा कि यही तो मैं भी सोच रहा हूं।
अभी जो हादसा हुआ है उसके बारे में, वो क्यों हुआ, वो gutter खुला क्यों था, उसके ऊपर ऑफिसर ने क्यों ध्यान नहीं दिया, उसका टोटल इंक्वायरी किया जाएगा और दोषी रहेंगे उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी।
तो ये जवाब है उस महानगर पालिका के मेयर का जिसका बजट देश के कई शहरों की नगर पालिकाओं से ज्यादा है। बीएमसी का इस साल का कुल बजट करीब 30,000 करोड़ रुपए है। नालों और मेनहोल के लिए लगभग 830 करोड़ रुपए रखे गए हैं। इन 830 करोड़ रुपए का बीएमसी क्या कर रही है, यह आपके सामने। ऐसा नहीं कि यह हाल सिर्फ उस एक नाले का है जहां यह घटना हुई। ABP News को Mumbai के कई इलाकों में खुले मेनहोल और नाले दिखे जो अपना शिकार ढूंढ रहे हैं।
ये अभी 2 दिन पहले भी एक बच्चा भी गिर गया था यहाँ पे, जिसको यहाँ के लोगों ने निकाला।
लोग नाराज हैं क्योंकि बीएमसी के इस भारी भरकम बजट के लिए टैक्स देते हैं। लोग नाराज हैं क्योंकि वो बीएमसी के कामकाज पर नजर रखने के लिए प्रतिनिधि चुनते हैं, लेकिन उन प्रतिनिधियों को ये कहते शर्म नहीं आती कि एक बच्चे का यूं बह जाना बस एक छोटी सी घटना है।
ऐसे छोटे छोटे जो इंसिडेंट्स होते हैं उसके लिए मुझे भी बहुत दुख होता है।
बीएमसी पर कई दशकों से शिवसेना का कब्जा है, राज्य में बीजेपी की सरकार है, लेकिन ऐसी घटना पर ये चुने हुए लोग कैसे जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ते हैं, ये भी देखिए।
Why we want कि कॉर्पोरेटर्स हमेशा ये बोले कि ये नाला बंद करो, ये स्ट्रॉम वाटर ड्रेन बंद करो। क्या प्रशासन के अधिकारी पढ़े लिखे हुए हैं? क्या उनको ये पता नहीं रहता कि इस वार्ड, इस रोड की स्ट्रॉम वाटर ड्रेन यहाँ खुली हुई है, स्लम बाजू में है, तो उसने बंद करना चाहिए? ये उसकी जवाबदारी है।
कुल मिलाकर जिम्मेदारी का टोपी ट्रांसफर हो रहा है, यानी जनता ये मान ले कि वोट भी वही दे, टैक्स भी वही चुकाए और कुर्बानी भी उसे ही देनी हो। क्योंकि अगर Mumbai जैसे शहर में बच्चा नाले में गिरकर गायब हो जाता है और प्रशासन कुछ नहीं कर पाता, तो सरकार के होने न होने का कोई मतलब नहीं।
divansh का नाले में गिरना बीएमसी की लापरवाही की इंतहा है। सबसे पहले और सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि नाले को खुला क्यों छोड़ा गया। सवाल यह भी है कि बच्चे को निकालने के लिए पूरी ताकत क्यों नहीं लगाई गई। क्या इसी बात के लिए बीएमसी मुंबईकर से टैक्स वसूलती है कि वो नाले खुले छोड़कर बच्चों को डूबने के लिए छोड़ दे? अगर इस घटना के बाद भी लापरवाह अधिकारियों को कठोर सजा नहीं मिली तो यकीन मानिए सिस्टम का कुछ नहीं हो पाएगा। मास्टर स्ट्रोक, divansh के दोषियों को सस्पेंड नहीं, सजा दो।